नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। UPPCS 2020 prelims जो 11 october 2020 को होने वाला है, उसके लिए ये day wise series हमने चालू कर दी है, आप इसको जरूर देखते
बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए मैं आपको बता दूं, TELEGRAM में लगातार पिक्स का रिवीजन चल रहा है। यहाँ पे मैं उन पिक्स में से भी लगातार जो है कुछ पिक्स स्टार्ट के आपको डे वाइज में करवा रहा हूं, लेकिन अगर सारी पिक चाहिए तो TELEGRAM में जाके उसमें मीडिया में जाके देखिए, सारी पिक एक साथ मिल जाएंगी। और मैंने आपसे क्या बताया कि भैया अभी तक 20 सितंबर था, अब क्या है 5 अक्टूबर के पहले तक की मैंने एक पीडीएफ दे दी है और 5 अक्टूबर के बाद की पिक्स देखनी। चलिए इसमें देख लेते हैं। यूपी जी के बहुत इंपॉर्टेंट है, 3 टाइगर रिजर्व है यूपी में, दुधवा, पीलीभीत और अमनगढ़ जो कि बफर है कॉर्बेट का, ठीक है। एक एलिफेंट रिजर्व है यूपी में, ध्यान रखिएगा। यूपी में इस समय 7 रामसर साइट है, 7। किसी भी अगर आप देखेंगे रामसर साइट सबसे ज्यादा कहां पे है इस समय, यूपी में है। नंबर 2 पे पंजाब है जिसमें 6 है। यूपी में कितनी, 7 है। एक है नवाबगंज, एक है पार्वती आगरा, एक है समन बर्ड और एक है समसपुर, एक है सैंडी बर्ड ये जो सेंचुरी, एक है सरसई नवर झील और एक है अपर गंगा, ठीक है, ब्रजघाट से लेकर नरोरा स्टेशन तक। इसका सारा मैंने लोकेशन कहाँ कहाँ पे है सब पिक दे रखी है, ठीक है, आप देखते रहिए लगातार। उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो ये जो है एलिफेंट रिजर्व का ये लिखा हुआ है, नेशनल पार्क यूपी में एक है दुधवा, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे यूपी में टोटल मिला के वर्ल्ड हेरिटेज साइट कितनी है ये देख लीजिए आप, ठीक है, ये कितनी ये लिखी हुई है यहाँ पे, एक फतेहपुर सीकरी, ताजमहल और आगरा फोर्ट, ठीक। तो ये तीन हो गई कल्चरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट। अच्छा ये बताइए वर्ल्ड हेरिटेज साइट किस स्टेट में सबसे ज्यादा है, जल्दी से बताइए कमेंट करके, ये सब मैं बता चुका हूं। चलिए दूसरी पिक देख लेते हैं, ये यूपी से रिलेटेड है। डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो है यूपी में, सॉरी इंडिया में दो जगह बनाए जा रहे हैं, एक यूपी और एक दूसरा तमिलनाडु। यूपी में कहां कहां से पास होंगे ये ध्यान रखिएगा, आइडेंटिफाइड नोड कौन कौन से हैं, ये है आगरा, अलीगढ़, चित्रकूट, ये लखनऊ, झांसी, कानपुर। नेक्स्ट पिक पे चलते हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट पिक है, ये एनसीईआरटी की है और जो हम दे रहे हैं आपको पूरा standard books, NCERT, previous year question, जहां जहां से जो पॉसिबल है आपका सिलेक्शन हो सके, सिर्फ उद्देश्य यही है। ट्रॉपिकल अगर ग्रासलैंड की बात करेंगे तो ट्रॉपिकल में कौन कौन से हैं, ईस्ट अफ्रीका में सवाना है, ब्राजील में कंपोस है, वेनेजुएला में लानोस है। टेम्परेट ग्रासलैंड कौन कौन से हैं, अर्जेंटीना में पंपास है, नॉर्थ अमेरिका में प्रायरी है, साउथ अफ्रीका में फेल्ट बोलते हैं इसको, वैसे वेल्ट लिखा हुआ है। सेंट्रल एशिया में स्टीप है, स्टेपी बोल सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया में डाउन। ये इसमें क्या है, इसमें मैच द फॉलोइंग में आता है कि कौन सा ग्रासलैंड और कंट्री, ये दोनों मैच करने होते हैं, ठीक है। अच्छा एक चीज और है, ये यूपीपीसीएस की एक आदत है, कंट्री और कैपिटल की लिस्ट भैया देख लेना, हमने दे दी है लगातार, जो वर्ल्ड ज्योग्राफी की मोस्ट इंपॉर्टेंट लिस्टिंग है हमने दे दी है ऑलरेडी, फिर भी कोई ना मिले तो बताना जरूर, तुरंत प्रोवाइड कर देंगे। ये देखिए उ-, उत्तर प्रदेश के कुछ, ये दिए हुए हैं, ये बर्ड सेंचुरी है। ये समसपुर कहाँ पे, रायबरेली में है, समान आपका जो है मैनपुरी में है, पटना आपकी एटा में है, ठीक है। सुराताल जो है ये कहाँ पे, बलिया में है। उसके बाद नवाबगंज उन्नाव में है, इसको आप बोलते हैं शहीद चंद्रशेखर आजाद बर्ड सेंचुरी। लाख बेहोशी जो है ये आपकी कन्नौज में है, सांडी जो है ये हरदोई में है। उसके बाद बखीरा कहाँ पे है, ये आपकी संत कबीरदास नगर में है, और ये दास होना चाहिए यहाँ पे मेरे हिसाब से। और पार्वती आगरा जो है गोंडा में है, विजय सागर पक्षी विहार ये महोबा में है, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ में है, सुर सरोवर आगरा में है, ओखला जो है आपकी गौतम बुद्ध नगर में। और उसके बाद अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करेंगे वो सब पूरी दी हुई है। अ, रानीपुर जो है चित्रकूट में है, महावीर ललितपुर में है, चंबल आगरा में है, चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ ये चंदौली में है। किशनपुर ये कहाँ पे है आपका? लखीमपुर खीरी में। कतर्निया घाट ये है आपकी बहराइच में, कछुआ ये वाराणसी में है, सुहेल देव ये कहाँ पे है आपकी? बलरामपुर और श्रावस्ती दोनों में है। फिर जो है आपकी सुहागी बरवा ये आपका महाराजगंज में है और हस्तिनापुर आपकी कई सारे डिस्ट्रिक्ट में फैली हुई है, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, मेरठ, मुरादाबाद, अमरोहा और बिजनौर। फिर ये वाला क्वेश्चन यूपी पीसीएस का बड़ा फेवरेट रहा है, United Nation climate change conference, ये पूछ लेते हैं लेटेस्ट वाला। देखिए पहला वाला हुआ था जर्मनी में और पूरा मैंने लिस्ट काट के बना के दे दिया आपको, कॉप बोलते हैं जिसको, कॉप ये वाला जो फ्रांस वाला पेरिस वाला जो था, इसको ये आप देख सकते हैं 2015 में हुआ था ये। और हर बार जो है इसके बाद कोई अगर मेन हो जाता है तो उसके बाद उसकी नंबरिंग चालू कर देते हैं। जैसे यहाँ से अगर आप देखेंगे पेरिस के बाद से सी एम ए वन, यानी कि इसके बाद पहला, पेरिस वाले के बाद पहला, ठीक है। कॉप की टोटल बात करेंगे तो ये छब्बीसवां 2021 में होगा, ठीक, क्योंकि 2020 में होना था नवंबर में, लेकिन इसको पोस्टपोन कर दिया गया है, लगभग मतलब पूरा एक साल के लिए ही पोस्टपोन कर दिया गया है। अब 2021 वाला कॉप कहाँ पे होगा? ग्लासगो यूके में होगा, ध्यान रखना। 2020 वाला है ये, लेकिन ये 21 में कराया जाएगा, समझ रहे हैं बात आप। जैसे नेशनल गेम्स की अगर आप बात करें तो 36 वाले जो है वो वो होने थे गोवा में, लेकिन अब उनको इंडेफिनेटली पोस्टपोन कर दिया गया है, उसकी मैंने पिक बना के दे दी है। ये एक चीज जो है गलत पिक दे दी गई थी। देखिए जितना भी करेक्शन है वो हम अपने आप खुद जो है क्रॉस चेक कर रहे हैं, कोई भी करेक्शन होगा तो दिया जाएगा, हम भी इंसानी है, अगर एक आध गलती कोई आ जाती है हम अपने आप करेक्ट करके ये पिक दे दिए मैंने, आप देख रहे होंगे, फिर भी कोई आपको लगे तो एक बार जो है कंफ्यूजन लगे तो पूछ जरूर लेना, ठीक। ये ये एमएसएमई की जो नई डेफिनेशन है इसके हिसाब से क्या है कि अब मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज को लगभग जो एक ही तराजू में तुलना चालू कर दिया है कि भैया अगर एमएसएमई, एमएस में एमई में क्या है, देखिए ये है माइक्रो, ये है स्मॉल, ये है मीडियम, ये है सिंपल मतलब। तो माइक्रो किसको कहा जाएगा? जिसका इन्वेस्टमेंट <coughs> एक करोड़ होगा और टर्नओवर जो है पांच करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। स्मॉल किसको बोलेंगे? जिसका इन्वेस्टमेंट दस करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए और, और जो टर्नओवर है वो पचास करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मीडियम किसको बोलेंगे? जिसका पचास करोड़ से ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होना चाहिए और ढाई सौ करोड़ से ज्यादा टर्नओवर नहीं होना चाहिए। ये कब से लागू है? एक जुलाई 2020 से। ये जो है मिनिस्ट्री का ये नोटिफिकेशन है, वहां से निकाल के लाया हूं, वही चीज मैंने यहाँ हिंदी में लिख दी है। ये सब पिक विक दे दी गई है, ठीक है। सॉइल की बात करें, ये वाला यूपी पीसीएस बड़ा जो है फोकस कर रहा है। यूपी में बात करेंगे तो एग्रो इकोलॉजिकल जोन कितने हैं? बीस है। एग्रो क्लाइमेटिक जोन नौ है, लेकिन तीन मेन है, ये भी ध्यान रखना, तीन मेन है, नौ है टोटल। क्योंकि इस बार अभी क्वेश्चन आया था उसमें लोगों को लग रहा था गलत है, लेकिन तीन मेन है। टोटल सॉइल यानी कि मृदा ग्रुप कितने हैं यूपी में? आठ है। अब इंडिया की बात करें, agro climatic zone planning commission के हिसाब से पंद्रह है, एग्रो इकोलॉजिकल जोन जो है national bureau of soil survey के हिसाब से बीस है, साठ सब जोन है। और agro climatic zone national agriculture agri sorry agriculture research plan के हिसाब से एक सौ सत्ताईस है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश का कुछ डेटा है, एमएमआर वाला मैंने शीट दे दी है आपको, एमएमआर आईएमआर सारे जो है टीएफआर सब कैलकुलेट करके दे दिए। बताइए जल्दी से, बिना देखे कहीं से बताइएगा, एमएमआर इस समय इंडिया का कितना है, एमएमआर सबसे ज्यादा किस स्टेट का है, बस ये बताना है। आप जो कितना ना बताइए क्योंकि डेटा याद रखने की ऐसी कोई जरूरत नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत ये वाले नंबर याद रखने चाहिए। T M M R, T F R, I M R, ये कुछ नंबर है जो आपको रटे होने चाहिए। सबसे ज्यादा आईएमआर किसका है, सबसे ज्यादा टीएफआर किसका है, सबसे ज्यादा बर्थ रेट किसका है इंडिया में, किस राज्य का है, ये पूछ रहा हूं। ये यूपी का सब एक जगह कलेक्ट करके दे दिया, ठीक है। यूपी का बर्थ रेट है 25.6 और डेथ रेट है 6.6, नेचुरल ग्रोथ रेट है 19, आईएमआर है 43 और जो है SRB sex ratio at birth 880 है। कुल प्रजनन दर यानी कि टीएफआर है यूपी का 2.9। सबसे ज्यादा टीएफआर किस स्टेट का है जल्दी से बताइए। ये कुछ और चीजें हैं इकोनॉमी में, मैं आपसे बता दूं, इकोनॉमी में कुछ लोग जो है लास्ट में कंफ्यूजन पूछ रहे हैं, एटलीस्ट इकोनॉमी का पापा वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, उसमें मैंने सारे जो है कंपाइल करके दिए हुए हैं। देखिए कोई भी अब, अब हम आपको कोई ऐसे तो है नहीं कि जो है पेपर में क्या आने वाला है, कोई हमारे से अंतर्यामी तो नहीं है। हम आपकी तरह मेहनत कर रहे हैं ताकि आपके लिए पूरा प्रयास कर रहे हैं, पूरी जान लगा दे रहे हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाए बस, ठीक है। अब इन प्रयासों से कितना फल मिलेगा ये आप एग्जाम में देखोगे और एग्जाम में देखने के बाद बताओगे आके, ठीक है। तो जितना जो है हमसे प्रयास हो पा रहा है हम आपको कर रहे हैं, लगातार पिक्स का सपोर्ट है, मैं दिखा दे रहा हूं आपको पीडीएफ भी। <coughs> ये देखिए कोर इंडस्ट्री टोटल कितनी है, 8 है। इनका टोटल अगर आप देखेंगे तो इनका वेटेज आईआईपी में यानी कि इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में 40.27 है। ध्यान रखना ये चीज, ये कई जगह 39 लिखा हुआ है, 40.27 है, मैं मिनिस्ट्री की साइड से मिलाता हूं। एक चीज अच्छा आप, आपको और बतानी, गूगल गूगल यार ऐसे नहीं किया करो। गूगल करते हो आप लोग, गूगल में क्या होता है, एसईओ होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। जिसने अपनी जो है एसईओ अच्छी कर ली उसका डेटा टॉप पे दिखाएगा, वही गूगल मान लेता है। ये गलत है। आपको अगर सही बात रिसर्च करनी है तो आप मिनिस्ट्री की साइट देखिए, मिनिस्ट्री की रिपोर्ट पढ़ना चालू करिए, एनसीईआरटी की बुक देखिए, कई बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनकी साइट पे घुस के देखिए वहां पे क्या चल रहा है। और दूसरी बात यह भी, विकीपीडिया में भी सारा डेटा नहीं सही होता है। विकीपीडिया में आप जैसे मेरे जैसे लोग उसको एडिट कर सकते हैं। तो रिसर्च करना कैसे है, डेटा लाना कहां से, ये सब पता होना चाहिए जरूरी, ठीक। खैर 8 कोर इंडस्ट्री कौन कौन सी है, coal, natural gas, crude oil, refinery, fertiliser, steel, cement और इलेक्ट्रिसिटी। इसमें सबसे ज्यादा वेटेज किसका है इस समय है रिफाइनरी का, सबसे कम है आपका फर्टिलाइजर का। ये भी पूछा सकता है, ये पिक दे दी रखी है, ठीक है। इस समय टोटल महारत्ना कितनी है ये भी आप देख लीजिए जल्दी से, कितनी है ये, भेल है, बीपीसीएल है, कोल इंडिया है, गेल इंडिया है, एचपीसीएल है, आईओसीएल है, एनटीपीसी है, ओएनजीसी है, पावर ग्रिड है और steel authority of India limited है। महारत्ना याद रखना जरूरी है, 10 है, बाकी तो बहुत लंबी लिस्ट है। टी की बात करें, ये यूपीपीसीएस का हमेशा फेवरेट क्वेश्चन रहा है कि भैया ये मैंने पिक दे रखी है आपको, बस मैं मेन बात बता रहा हूं यहाँ पे कि इस समय चाय के प्रोडक्शन में पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे होता है, चीन में, और नंबर 2 पे है भारत, नंबर 3 पे केन्या। लेकिन अगर आप एक्सपोर्ट की बात करेंगे तो एक्सपोर्ट में नंबर 1 पे चाइना है, ठीक है, सॉरी नंबर 1 पे एक्सपोर्ट में केन्या है, केन्या ये लिखा हुआ है, ठीक है। ये केन्या जो है ये चाय के एक्सपोर्ट में नंबर 1 पे है और चाइना नंबर 2 पे है, हमारा भारत जो है 4 नंबर पे है, ये याद रखिएगा। टी बोर्ड ऑफ इंडिया की फिर दी हुई है, 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को बना था, हेडक्वार्टर कोलकाता है, स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि टी एक्ट उन्नीस सौ तिरपन से इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। ये देखिए ग्राफ है, इससे आपको समझ में आ जाएगा, ग्राफ पढ़ना थोड़ा सीखिए। इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया दूसरा सबसे बड़ा चाय का उत्पादक है और चौथा सबसे बड़ा चाय का एक्सपोर्टर है, ठीक, यानी कि चौथा सबसे बड़ा चाय का निर्यातक है।
और अगर आप देखेंगे, ये देखिए चाइना नंबर वन पे है, ये पाई चार्ट पढ़ना आता है ना आपको, नंबर दो पे है इंडिया, ये प्रोडक्शन में, नंबर तीन पे है केनिया। और अगर आप बात करेंगे कि भैया ये एक्सपोर्ट में एक्सपोर्ट में नंबर वन पे केनिया है, नंबर टू पे चाइना है, नंबर थ्री पे श्रीलंका है, नंबर चार पे हमारा भारत है। अगर चाय की इंडिया में बात करेंगे तो असम सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, फिर वेस्ट बंगाल है, फिर तमिलनाडु, फिर केरल है। एक डेटा ये भी चेंज हुआ है कि भैया मोस्ट स्पोकन लैंग्वेजेस में अब नंबर वन पे इंग्लिश आ गई, मैंडरिन नहीं है, ध्यान रखना, ये लेटेस्ट डेटा है बिल्कुल। सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा अब इंग्लिश हो चुकी है, इंग्लिश को निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये एक यहाँ पे बात बताई गई है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? इंग्लिश है। बाईसवें एडिशन जो था ये वर्ल्ड लैंग्वेज का, उसमें ये रिपोर्ट निकल के सामने आई है, ये तथ्य निकल के सामने आए। नंबर दो पे मंडरीन है जो चाइना के लोग यूज करते हैं, नंबर तीन पे लेकिन हमारी हिंदी है, तो हिंदी को भी निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी भी तीसरी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है, 615 मिलियन लोग इसको बोलते हैं। 615 मिलियन समझ रहे हैं आप, साढ़े इकसठ करोड़ लोग बोलते हैं, मतलब समझ रहे हो आप, इंडिया की आबादी कितनी है, 130 करोड़ है, तो करीबन जो है 44 परसेंट के आसपास लोग बोलते हैं, कई बाहर वाले लोग भी बोलते हैं। फिर नंबर चार पे स्पेनिश है, फिर फ्रेंच है, फिर अरबिक है, और सातवें नंबर पे बंगाली भी है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इस वाले एडिशन में 348 ऐसी जो है भाषाएं थी, ये ये भी एक बात है। देखिए ये दिखा दे रहा हूं आपको, टेलीग्राम में ऐसे पिक्स आ रही हैं लगातार, ठीक है, लगातार हम आपको पिक देते रह जा रहे हैं। ये या तो आप यहाँ से देख लीजिए, और या फिर आप क्या करिए कि यहाँ पे टैप करिए, हल्का सा टैप किया तो ये इसके नीचे आप सेक्शन में आइए, ये देखिए ये आपको दिखेगा, ये मीडिया दिखेगा, ये फाइल दिखेगा, ठीक है। मीडिया में अगर आप देखेंगे तो सारी जो है आपको पिक दिख जाएंगी। अब आपको करना क्या है, पांच अक्टूबर के बाद की सारी पिक देखनी है, क्योंकि बीस सितंबर तक वाली हमने आपको पीडीएफ दे दी है, वो आप लोगों ने काफी सारी रिक्वेस्ट की थी इसलिए मैंने दे दी है पूरी, हमारी टीम ने दे दी है पूरी, हमारा सारा काम जो है ये पूरा टीम का है, ठीक है। और पूरा मैं भी यहाँ पे इन्वॉल्व रहता हूँ हमेशा, टीम भी कई सारे इनपुट दे रही है यहाँ पे। देखिए पांच अक्टूबर के बाद की सारी आपको देखनी है, पांच अक्टूबर ये है, ये आ गया पांच अक्टूबर, आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो पांच अक्टूबर के बाद की सारी देखनी है। बाकी जो पांच अक्टूबर तक है वो इसमें ये देखिए, ये ये जो है पीडीएफ ये दे दी गई है आपको, ठीक है। तो लगातार देखते रहिएगा, ऑल द बेस्ट, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ आपको, इसमें ये लिखा है कि ये किसके अंडर में है, मतलब कोई ना कोई आइलैंड, और ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये सारी चीजें। जैसे अमेरिकन समोआ जो है ये यूएसए के अंडर में है आज भी, साउथ पैसिफिक ओशन में लोकेटेड है। अरूबा जो है नीदरलैंड के अंडर में है, दक्षिण अफ्रीका के उत्तर में स्थित है ये। एंगुएला यूके के अंडर में है, मतलब ये पूछ सकते हैं, देखिए इसमें मैच द फॉलोइंग आएगा सीधा, ये वेस्ट इंडीज के उत्तर में है और ये यूके के आज भी जो है इसमें यूके का शासन है। क्रिसमस आइलैंड ये आपका ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया के शासन में है, हिंद महासागर में है ये। जो कुक आइलैंड है, कुक आइलैंड ये किसके अंडर में है? न्यूजीलैंड में, ठीक है, पैसिफिक ओशन में है ये, याद रखिएगा, ये पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर। केमन आइलैंड जो है आपका केमन द्वीप है, यूके के अंडर में है, वेस्ट इंडीज में लोकेटेड है, ठीक है। फिर ये कोकोस जो आइलैंड है ऑस्ट्रेलिया का शासन है यहाँ पे, हिंद महासागर में है। ग्रीनलैंड डेनमार्क के अंदर में है, ठीक है। और गुआम जो है करके यूएसए के अंडर में है, ये दक्षिण प्रशांत महासागर में है ये, ठीक है। फिर ये गुएर्सी जो है करके आ, ये आपका यूके के अंडर में है। ग्वादेलूप ये फ्रांस के अंडर में है, वेस्ट इंडीज में है ये लोकेटेड। फिर जन मयेन करके ये नॉर्वे के शासन में है आज भी, नॉर्वेजियन सी में है ये। जर्सी ये यूके के अंडर में है, ये इंग्लिश चैनल में है। जिब्राल्टर, ठीक है, जो स्टेट ऑफ जिब्राल्टर भी है, उसके बगल में जिब्राल्टर यूके के अंडर में है, भूमध्य सागर में, ठीक है। और फिर ये आपका टोकेलाऊ ये न्यूजीलैंड के शासन में है। तुर्क्स और कैकोस द्वीप समूह ये यूके के शासन में है, ठीक है। तो ये कुछ है ये, फिर ये न्यूई करके है, ये आपका न्यूजीलैंड के शासन में शासन में है, ये पोलिनेशिया में है। नीदरलैंड एंटीलेस ये नीदरलैंड के शासन में है। नॉर्फेक द्वीप ये ऑस्ट्रेलिया के शासन में है, ठीक है। न्यू कैलेडोनिया ये फ्रांस के शासन में है। ये ये मतलब आ जाते हैं, ये मैच द फॉलोइंग बहुत अजीब टाइप के पूछ लेते हैं स्टेट पीसेस वाले, तो एक बार देख लीजिएगा एक बार। फिर ये पिटकेर्न द्वीप जो है यूके के शासन में है। आपसे यही पूछेंगे, ऐसे कहो मतलब इन्हीं तीनों का दे दें और ये तीनों दे दें, उसमें कहते हैं मैच द फॉलोइंग करो। प्यूर्टो रिको जो है यूएसए के अंडर में है आज भी। उत्तरी मरियाना जो है आपका यूएसए के अंडर में है। फ्रॉकलैंड द्वीप समूह जो यूके के अंडर में है। फ्योरो द्वीप समूह जो है डेनमार्क के शासन में है। फ्रेंच गुयाना फ्रांस के शासन में है। फ्रेंच पॉलिनेशिया फ्रांस के शासन में है। तो ये मतलब ऑलरेडी ये तो क्लियर भी है, फ्रेंच लिखा हुआ है आज भी इसमें। बरमूडा द्वीप जो है उत्तराखंड, सॉरी उत्तराखंड कह रहा हूँ, यूके के शासन में है, ठीक है। उत्तरी ये उत्तरी अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक में है। मार्टिनिक ये फ्रांस के शासन में वेस्ट इंडीज के पास है। मायोटी जो है फ्रांस के शासन में है। मैन द्वीप जो है यूके के शासन में है और मॉन्सेरात जो है यूके के शासन में है। रीयूनियन फ्रांस के शासन में है। वर्जिन आइलैंड जो है आपका, वर्जिन जो आपका द्वीप समूह है यूके के शासन में है, ठीक है। और एक वर्जिन का पार्ट है आपका संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के अंडर में। फिर ये वालिस और फुतुना ये फ्रांस के अंडर में है। सेंट पियारे और मैक्वेलन ये फ्रांस के अंडर में है। सेंट हेलेना ये यूके के अंडर में है, ठीक है। स्वालबर्ड जो है नॉर्वे के शासन में है। हांगकांग चीन के शासन में है। तो ये कुछ है इंपॉर्टेंट। फिर मैंने आपको बताई थी नेशनल पार्क मैं बता चुका था, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पाँच सौ इक्यावन हो गई है। अब इसके बारे में तो नहीं बताया जा सकता, मतलब पाँच सौ इक्यावन कैसे बताएंगे उसमें तो जो लेटेस्ट अगर मैं देख रहा हूँ कोई न्यूज़ की मिली तो मैं अगले वीडियो में बता दूंगा। बस ये समझिए पाँच सौ इक्यावन है, तीन दशमलव छः चार एरिया पूरे इंडिया का घेर के रखा हुआ है। सबसे ज़्यादा अंडमान निकोबार में छियानवे है। स्टेट कौन सा ऐसा जहाँ पे सबसे ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो बताइए आप। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यूपी की है, ये एक बार देख लीजिए, ठीक है। यूपी में छब्बीस है टोटल मिला के। वो कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है ये सब। पहली बात तो सबसे बड़ी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यूपी की है वो है हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, उन्नीस सौ छियासी में बनी थी ये। और ये मेरठ, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, बिजनौर मेर और जो है अमरोहा तक जो है इतने डिस्ट्रिक्ट में फैली है। और सबसे छोटी जो आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यूपी की वो है Shekha bird wild life sanctuary, ये अलीगढ़ में है, ठीक है। ये एक बार देख लीजिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको इतना बस यहाँ पे करते हैं, ठीक है। बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये संत कबीरदास नगर में है, बस इतना याद रखिएगा लोकेशन। चंद्रप्रभा जो है आपकी वो है चंदौली में, चंद्र और चंदौली याद रखिएगा, ठीक है। Bakhira Sant Kabirdas. Bhimrao Ambedkar bird wild life sanctuary ये प्रतापगढ़ में है। हस्तिनापुर मैंने बताया तो ये तो कई सारे जिलों में फैली हुई है। Jayaprakash Narayan Surhatal bird wild life sanctuary है ये, ये बलिया में है। Kaimur wild life sanctuary Sonbhadra में है। कतेरनिया घाट ये बहराइच में है। किशानपुर आपकी खीरी में है। लाख बहोसी जो है आपकी कन्नौज में है, ठीक है। Mahavir Swami wild life sanctuary ये आपकी झांसी और ललितपुर में, ललितपुर में है मेनली, मतलब झांसी से 125 किलोमीटर, ललितपुर से 33 kilometre. National Chambal wild life sanctuary जो है चिकानीपुरा आगरा में है। नवाबगंज जो है ये उन्नाव में है। शहीद शहीद चंद्रशेखर आजाद बर्ड सेंचुरी नाम रख दिया गया इसका 2015 में। ओखला नोएडा में है।
पार्वती अरंगा गोंडा में है, पटना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एटा में है, पीलीभीत आपकी पीलीभीत खीरी बहराइच में है, रानीपुर बांदा में है, सामान बर्ड सामान ये जो है बर्ड सेंचुरी है मैनपुरी में है, सम, समसपुरी है रायबरेली में है, संधि बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हरदोई में है, ठीक है, शेखा बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है अलीगढ़ में है, सोहागी बरवा जो है महाराजगंज में है, सोहेलवा आपकी बलरामपुर और श्रावस्ती में है, सुर सरोवर जो है आपकी आगरा में है, टर्टल यानी कि कछुआ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाराणसी में है, और विजय सागर जो है आपकी ऑफिशियल नेशनल पार्क जो है इसमें 104 दिए हुए हैं। एक नेशनल पार्क में थोड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि एक ये सिरोही नेशनल पार्क करके जो मणिपुर में है, अब ये वैसे तो नेशनल पार्क है लेकिन ये कहीं भी गवर्नमेंट की साइड में नहीं लिखा हुआ है, गवर्नमेंट की साइड में सिर्फ 104 लिखा हुआ है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से 104 ही मानेंगे क्योंकि सिरोही नेशनल पार्क है तो वैसे कई और जगह तो लिखा हुआ है, गवर्नमेंट की साइड में नहीं दिया हुआ है, खैर, ठीक है। टोटल नेशनल पार्क जो है 1.23% इंडिया के एरिया का कवर किए हुए हैं, चालीस हज़ार पाँच सौ एक स्क्वायर किलोमीटर। <clears throat> नॉर्दर्न मोस्ट जो है नेशनल पार्क वो है डचिगम जो कि आपका जम्मू कश्मीर में है, और ईस्ट वेस्टर्न मोस्ट जो है आपका marine national park gulf of Kutch. आप जो है साउदर्न मोस्ट और ईस्टर्न मोस्ट बताइए, ये ऐसा नहीं है मैं पूछ नहीं रहा हूँ, मुझे मिल नहीं पाया, मैं इसमें नहीं देख पाया, एक्चुअली कोऑर्डिनेट देखने पड़ेंगे इसके, अगर किसी को मिल पाए तो जरूर बता दीजिएगा, अपडेट कर लीजिएगा, आपस में एक दूसरे की हेल्प कर लीजिएगा। अब देखिए स्टेट वाइज मैंने यहाँ पे लिस्ट काट काट के लगाई हुई है, ये पूरा मैप है, ये लेटेस्ट वाला जो इंडिया का मैप है उसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जम्मू कश्मीर में चार नेशनल पार्क हैं। कौन कौन से हैं ये? सिटी फॉरेस्ट या फिर सलीम अली, दचिगम, हेमिस और किश्तवाड़, ठीक है। ये चार जो है नेशनल पार्क, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको, बड़ा करके देखते हैं इसमें, तो ये है चारों नेशनल पार्क आपके जम्मू कश्मीर में, ठीक है। स्टेट वाइज मैंने लिखा हुआ है सब कुछ यहाँ पे। हरियाणा में दो नेशनल पार्क हैं, एक है कालेसर और एक है सुल्तानपुर। राजस्थान में चार नेशनल पार्क हैं, एक है आपका डिजर्ट नेशनल पार्क, केवलादेव जो है घाना नेशनल पार्क, मुकुंदरा हिल्स है, रणथंभौर है और सरिस्का। ये पांच नेशनल पार्क हैं आपके राजस्थान में, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे गुजरात में चार नेशनल पार्क हैं, एक है वंसदा, ब्लैकबक या फिर Velavadar, Gir national park, marine gulf of Kutch national park ये है, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र में है आपके चंदौली, गुगामल, नावेगांव, पेंच, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू नेशनल पार्क भी बोलते हैं, संजीव गांधी, संजय गांधी, बोरीवली और तडोपा, ये जो है तडोबा नेशनल पार्क ये महाराष्ट्र में है, छः हैं ये। फिर उसके बाद गोवा में एक है मोलिम नेशनल पार्क बोलते हैं, महावीर भी बोलते हैं इनको, ठीक है। और कर्नाटक में पांच हैं, अंशी, बंदीपुर, बनेरघाटा, कुद्रेमुख और नागरहोल, जो राजीव गांधी भी बोलते हैं, राजीव गांधी नेशनल पार्क भी। केरल में है आपके छः, अनामुडी शोला और इरावीकुलम, माथीकेट्टन और पंबाडूम हो गया, पेरियार हो गया, साइलेंट वैली हो गया, ठीक। तमिलनाडु में आपके कितने हैं? तमिलनाडु में है पाँच, Guindy, gulf of Mannar marine national park है, इंदिरा गांधी अनामलाई, ठीक है, और मुदुमलाई और मुकुर्ती। अंडमान निकोबार में अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो टोटल मिला के कितने हैं? नौ नेशनल पार्क हैं। कैम्पबेल हो गया, गलाथिया हो गया, महात्मा गांधी मरीन हो गया, मिडिल बटन हो गया, माउंट हैरियट हो गया, north button, Rani Jhansi saddle peak और साउथ बटन, ठीक।
आंध्र प्रदेश में तीन नेशनल पार्क हैं, पापीकोंडा, राजीव गांधी, रामेश्वरम और श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। तेलंगाना में तीन है national park, Kasu Brahmananda Reddy national park, <clears throat> Mahavir Harina Vanasthali national park है और मृगवाणी नेशनल पार्क है। उसके बाद सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश में दस है। बांधवगढ़ हो गया, डायनासोर फॉसिल्स हो गया, फॉसिल्स नेशनल पार्क हो गया, इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच हो गया, कान्हा, माधव, पन्ना, संजय, सतपुड़ा और वन विहार। छत्तीसगढ़ में तीन है, गुरु घासीदास, इंद्रावती और कांगेर वैली, ठीक है। उसके बाद उड़ीसा में दो हैं, भीतरकनिका, सिमलीपाल। वेस्ट बंगाल में आपके छः हैं, ये वेस्ट बंगाल है, ये यहाँ पे एरो ला के दिया है ये। बुक्सा, गोरुमरा, जलदापरा, नेवरा वैली, सिंगालीला और प्लस सुंदरबान। मिजोरम में दो हैं आपके, एक है मुरलेन पा, ये फागुनपुरी, फागुनपुरी ब्लू माउंटेन है ये आपका मिजोरम में। त्रिपुरा में दो है, क्लाउडेड लेपर्ड है, बिसौन है, राजबरी नेशनल पार्क है। मेघालय में आपके बल फाक्रम है और नोकरेक रिज नेशनल पार्क है, ठीक है। मणिपुर में काइबुल लैमजो भी है और सिरोही भी है वैसे, लेकिन इसकी कहीं ऑफिशियल स्टेटस नहीं दिखा रहा है, इसीलिए 104 वरना 105 होते। ये नागालैंड में है इंटांकी करके नेशनल पार्क, आंध्र अरुणाचल प्रदेश में है आपका मौलिंग और नामधापा, ठीक। असम में है आपके कितने नेशनल पार्क? पाँच, डिब्रू सैखोवा, काजीरंगा, मानस और नामेरी और आपका राजीव गांधी ओरांग। सिक्किम में एक है कंचनजंगा, वाल्मीकि एक है आपका बिहार में, एक है आपका दुधवा यूपी में, तो ये है पूरा। एक है आपका बेटला नेशनल पार्क झारखंड में। ये टोटल मिला के नेशनल पार्क हैं, सारे कर दिए। एक ये यहाँ फिर हिमाचल प्रदेश में कितने हैं? ग्रेट हिमालय, इंदर किला, खीरगंगा, पिन वैली और सिम्बा, फिर सिंबल बारा। और ये जो उत्तराखंड में है कितने हैं आपके? छः, कॉर्बेट, गंगोत्री, गोविंद, नंदा देवी और राजा जी और वैली ऑफ फ्लावर्स। तो ये सारे जो है नेशनल पार्क हो गए। ये याद रखिएगा, लार्जेस्ट जो है वो हेमिस है, ये यहाँ पे करेक्शन है, अभी भी मैंने देखा जस्ट, ठीक है, ये आपका हेमिस है ये। और ये जो है राजस्थान का नहीं दिख रहा है, ये डिजर्ट है, केवला देव है, मुकुंदरा हिल्स है, रणथंभौर और सरिस्का, ये दो करेक्शन है यहाँ पे। करेक्शन नहीं, ये तो थोड़ा सा छिप गया है, बाकी सब ठीक है यहाँ पे, ठीक है। तो ये है नेशनल पार्क की पूरी लिस्ट। अब देखिए ये जो है मैं खोजते खोजते कई बार जो है गवर्नमेंट की साइड में बहुत अंदर घुस जाता हूँ। ये उनमें से सर्वे ऑफ इंडिया में कई सारे मैप दिए हुए हैं, उन मैप में डेटा लिखा हुआ था जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है भैया जी बहिनी जी। जैसे अर्थ का अगर आप देखेंगे, हिंदी में लिखा हुआ है लेकिन मैं बता दे रहा हूँ, इंग्लिश में बता दे रहा हूँ। अर्थ में जो है एस्टिमेटेड एज है 4.6 बिलियन ईयर्स, ठीक है। माध्य त्रिज्या यानी कि आपकी रेडियस है छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर। ये जो है लैंड का क्षेत्रफल कह रहे हैं ये, तो ये लिखा हुआ है, हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं, एरिया की मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं है। ये कितना परसेंट है ये जरूरी है, ट्वेंटी नाइन परसेंट जो लैंड है, सेवेंटी परसेंट जो है आपका ये ओशन है, तो ये आपको जानना जरूरी है। फिर ये जो है ध्रुववर्ती मतलब पोलर रेडियस कितनी है, चा, चार चालीस हज़ार किलोमीटर, और जो है आपकी इक्वेटर वाली कितनी है, चालीस हज़ार पचहत्तर। मतलब देखिए अर्थ जो है इस तरह से है ना, कुछ अंडा टाइप का, तो ये जो ये वाली रेडियस है इक्वेटर वाली ये ज़्यादा होगी, ठीक है, ये सॉरी ये परिधि बोल रहा है यानी कि डायमीटर, तो ये वाली जो डायमीटर है ये ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये कितनी है डायमीटर, ये है आपकी चालीस हज़ार पचहत्तर। और जो ये वाली है पोल, क्योंकि पोल पे जो है थोड़ा सा चपटा हुआ है तो इसलिए कम होगी, तो ये है चालीस हज़ार, समझ रहे हैं आप बात, ये है। फिर उसके बाद है सूर्य की एक परिक्रमा में कितना टाइम लगता है, सूर्य ये इंडिया, इंडिया को कह रहा हूँ सॉरी, धरती को एक साल लग जाता है, ठीक है।
हाँ मतलब जो है ये मतलब इसीलिए तो पूरा एक साल में सारे सीजन वीजन आते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन, पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड, ये है एग्जैक्ट डेटा। तभी तो हर चार साल में एक लीप ईयर आ जाता है। फिर जो है इंडिया कह रहा हूँ सॉरी, धरती को यानी कि अर्थ को अपने अक्ष में एक परिक्रमण में कितना टाइम लगता है, मतलब रोटेशन। तो रोटेशन जो है अपने जो एक्सिस है, इमेजिनरी एक्सिस है अर्थ की, उसके पूरा घूमने में कितना टाइम लगता है, तेईस घंटे छप्पन मिनट। सूर्य की परिक्रमा के लिए गति कितनी है, एक लाख सात हजार एक सौ साठ किलोमीटर। महासागरीय तट पर जो है अधिकतम गहराई कहाँ पे है सबसे ज़्यादा, मतलब डेप्थ कहाँ पे है पूरी धरती की, वो है आपकी प्रशांत में, ठीक है, ये ग्यारह हजार मीटर है गहराई क्योंकि बोल रहा है ये, ठीक है, मारियाना ट्रेंच जो है वही है ये। और फिर अगर आप देखेंगे, ये नहीं नहीं सॉरी, ये अलग चीज़ है। अच्छा ये गहराई ठीक है, तो महासागरीय अगर मतलब आप ओशन में देखेंगे सबसे ज़्यादा गहराई कहाँ पे, प्रशांत महासागर में है, ग्यारह किलोमीटर की। अगर आप देखेंगे लैंड में सबसे टॉप यानी टॉलेस्ट पॉइंट कौन सा है, माउंट एवरेस्ट का सागर माथा, चोमोलुंगमा नेपाल में है, जो आठ आठ फोर एट, ठीक है, सॉरी आठ आठ फोर एट बोला, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर मतलब, ठीक है। और सबसे जो लोवेस्ट पॉइंट इंडिया पूरे अर्थ पूरी धरती का कहाँ पे है, डेड सागर में, तीन सौ छियानवे मीटर। ये बिल्कुल ऑफिशियल डेटा रट लेना सीधा ये, ठीक है। प्रशांत महासागर, अब ये देखिए ये क्या है, ये सबका क्षेत्रफल लिखा हुआ है। अब अगर ओशन का आप ट्रिक याद रखें तो सबसे बड़ा ओशन कौन सा है उसकी याद रखने की पैसा ट्रिक है। पैसा बहुत ज़्यादा कीमती है, कई सारे लोग जो है यहाँ पैसे के लिए ही पढ़ रहे हैं, नौकरी क्योंकि चाहिए, काहे के लिए पैसा चाहिए सबका, ठीक है। तो पी से आपका हो गया आपका प्रशांत महासागर, ये सबसे बड़ा है। ए से आपका हो गया, ए से हो गया अटलांटिक हो गया ये, ठीक है, अटलांटिक। फिर आई से इंडियन ओशन यानी कि हिंद महासागर सागर, फिर ये उत्तर ध्रुवीय हो गया, एस साउदर्न ओशियन हो गया, और फिर ये भूमध्य सागर हो गया आपका, ठीक है। तो P A I S A यानी कि पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन, और एस से हो गया साउदर्न ओशियन, और प्लस आपका ए से आर्कटिक हो गया। फिर ये दक्षिण चीन सागर और ये सबकी दी हुई है, आप देख सकते हैं। सबकी याद करनी जरूरी नहीं है, टॉप नंबर वन की जरूर याद रखिए। विश्व की सबसे लंबी नदी ये है आपकी, अगर देखिए लेंथ वाइज देखेंगे तो नील है, लेकिन अगर वाटर वॉल्यूम वाइज देखेंगे तो अमेजॉन है, ये जरूर याद रखिएगा। लेंथ वाइज नील नदी है, अफ्रीका में है ये, छः हज़ार छः सौ नब्बे किलोमीटर की है, और अमेजॉन नंबर टू पे है साउथ अमेरिका में। अच्छा एक बात बताइए, अमेजॉन जो है कितनी कंट्रीज से पास होती है, ये क्वेश्चन आ सकता है। नील नदी कितनी कंट्रीज से पास होती है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। फिर मिसिसिपी जो है मिसौरी, ये आपकी यूएसए में है। यांगजी जो है चीन में है, चाइना में है। येनिसे आपकी बैकाल रशिया में है। ओब जो है वो भी रशिया में है। हुआंग हो जो है चाइना, कॉन्गो अफ्रीका, ठीक है। एक चीज़ और बताइए आप कि कौन सी नदी है ऐसी जो इक्वेटर को दो बार कट करती है, ठीक, ये बताना है आपको जल्दी से कमेंट करके। ये कुछ कुछ चीज़ें बताइए आप भी, कई बार बता चुका हूँ मैं ये।